ममता दीदी के खिलाफ एक व्यक्ति ने फेसबुक पे कार्टून शेयर किया, उसको 11 साल केस भुगतना पड़ा। डिक्टेटर कौन? मोदी। इंदिरा जी ने इमरजेंसी लगाई, डिक्टेटर कौन? मोदी। मिस्टर केजरीवाल, उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, सुप्रीम कोर्ट ने उनको 21 दिन की कैंपेनिंग की मोहलत दी। राजनाथ सिंह जी इमरजेंसी में जब जेल में थे तब उनकी मदर की डेथ हो गई, वो डेथ पे आना चाहते थे, कोर्ट ने उनको राहत नहीं दी। डिक्टेटर कौन है? इंदिरा जी ने, जिसने इमरजेंसी लगाई। यहाँ पर प्रचार करने के लिए आपको मोहलत मिल रही है और आप प्रचार के समय पर स्वाति मालीवाल से दुराचार कर रहे हो। डिक्टेटर कौन?
dhruv rathi क्यों हमेशा वो बीजेपी के अगेंस्ट, गवर्नमेंट के अगेंस्ट ही हर चीज़ बोलते रहते हैं?
तो rahul gandhi और Congress के सारे कुकर्मों को डिफेंड करने वाली उनकी दाइमा बहुत है, तो वो अभी भी प्रयासरत है कि भाई rahul gandhi लिफ्ट हो जाए, लॉन्च हो जाए, सेट हो जाए, पर rahul gandhi लॉन्च नहीं हो रहा, चंद्रयान तीन लॉन्च हो गया।
50 प्लस डिक्लेयर्ड इस्लामिक राष्ट्र हैं दुनिया में, बट एक भी डिक्लेयर्ड हिंदू राष्ट्र नहीं है। ये बीजेपी का सच में विजन है कि हमें हिंदू राष्ट्र डिक्लेयर करना है, या एक राय है आम जो लोगों की बनी हुई?
ये एक हेल्दी ट्रेडिशन है इनके यहाँ पे इंडिया अलायंस में। हमारे यहाँ क्या कर रहा है, Lord London return, Oxford return, Harvard return, यहाँ पे जेल रिटर्न, लालू जी भी जेल रिटर्न, जेएमएम भी जेल रिटर्न, आम आदमी पार्टी भी अब उस एलिट ग्रुप में जेल रिटर्न की कैटेगरी में आ चुकी। पर यह है कि उनको जेल पे रिटर्न भी करना, केवल जेल रिटर्न नहीं है, अभी दो तारीख को फिर से जेल रिटर्न होना भी।
दोस्तों, आज का podcast हमारा दो बातों को लेके बहुत ही स्पेशल है। नंबर वन, आज का podcast हमारा न्यू स्टूडियो में कम्प्लीटली शूट हुआ है। नंबर टू, आज के podcast में हमारे स्पेशल गेस्ट, जिन्हें मैं बहुत एडमायर भी करता हूं और जिन्होंने अपने दमदार जवाबों से बहुत सारे लोगों की बोलती बंद कर दी है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं बीजेपी के National Spokesperson Shehzad Poonawalla जी की, जिनसे हमने नेशनल politics के बारे में बहुत कुछ जाना, बहुत सारी बातें की हैं। बीजेपी क्यों इतना आगे बढ़ पा रही है, Congress क्यों पीछे रह गई और क्यों फेल होने की कगार पर है, और आम आदमी पार्टी का आने वाले पाँच से दस सालों में क्या फ्यूचर होगा, एंड क्या Congress सिर्फ एक ही परिवार तक सीमित हो गई है, और भी इसके अलावा बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें हुई हैं। So enjoy the complete episode, but start करने से पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें। Welcome to TCB the curious bites with Sanwal.
Thank you very much Chandi Devi की इस पावन धरा पे चंडीगढ़ में मुझे बुलाने के लिए और आमंत्रित करने के लिए आपके इस podcast पर बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir. And पता नहीं क्यों जिस दिन से मेरे को ये कंफर्म हुआ है कि आप podcast में आ रहे हैं, एक अलग ही पॉजिटिव एनर्जी आ रही है।
हम्म
ऐसा फील हो रहा है, मैं बहुत कंफर्टेबल हूँ इस वक्त, एंड ऐसा फील हो रहा है कि uh, मेरे सामने मेरा बड़ा भाई बैठा हुआ है, because recently I lost my brother as well, तो वो भी आप ही के एज के थे, तो वो एक अलग ही फीलिंग आ रही है कि माइंडसेट में है कि अरे बड़ा भाई है, तो एक थोड़ा सा कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ।
चलिए, मुझे उम्मीद है कि केवल आपको ही नहीं बल्कि पूरे देश में सभी लोगों को, कोई भी भारतीय जनता पार्टी का प्रतिनिधि हो तो उनको उनका परिवार ही नज़र आए। और हमारे लिए जनता ही वैसे परिवार की तरह है। कुछ लोगों के लिए परिवार ही देश है, हमारे लिए देश अपना परिवार है। तो मुझे भी आप में मेरा छोटा भाई नज़र आ रहा है।
Thank you. Can I call you Shehzad भाई?
अरे आपकी जैसी इच्छा, आप शहजाद भी बुला सकते हैं।
Thank you. अच्छा, मैं देख रहा था आपने इंस्टाग्राम पे लिखा हुआ है my religion is Muslim, but पूरा बहुत अच्छे तरीके से इस्लाम इज़ कल्चर एंड आपने इंडियन को हमारा आइडियोलॉजी बताया है, तो ये आपके मन में कहाँ से आइडिया आया?
हम्म। देखिए, मैंने ये लिखा है कि मैं धर्म से इस्लाम फॉलो करता हूँ, पर मेरी संस्कृति जो है, मेरी कल्चर जो है वो हिंदू है और मेरी विचारधारा भारतीय है। ये इसलिए कहा है क्योंकि चाहे इंसान अपनी बिल्डिंग पे कोई भी पेंट लगा दे, उसका फाउंडेशन पेंट से चेंज नहीं होता। ग्रीन पेंट लगाने से क्या फाउंडेशन या स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा क्या? तो हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि कोइंसिडेंस से या किसी और कारण आपका धर्म कुछ हो सकता है, पर आपकी संस्कृति जो है, जो आपकी जीवन शैली है, वो तो सब एक ही है। और देखिए, हिंदू जब मैं कहता हूँ, हिंदू कोई धर्म नहीं, हिंदू एक जीवन शैली है। मतलब हिंदू को कई लोग धर्म भी बोलते हैं, पर इस कॉन्टेक्स्ट में हिंदू जीवन शैली है जैसे सुप्रीम कोर्ट ने परिभाषित किया है। तो चाहे धर्म आपका कुछ भी हो, आपकी संस्कृति, आपका कल्चर जो है वो हिंदू है। और ये केवल मेरी बात नहीं है, इंडोनेशिया जहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर मुसलमान रहते हैं, वो भी रामलीला मनाते हैं। उनके यहाँ पे भी आप देखेंगे गरुड़ एयरलाइंस, गणेश जी की तस्वीर नोटों पर है। तो मुझे लगता है कि वो भी अपनी संस्कृति को नकारते नहीं हैं, स्वीकारते ही हैं। तो ये तो सबके गर्व का विषय होना चाहिए। प्रभु श्री राम, प्रभु श्री कृष्ण, ये हमारे संस्कृति के और हमारे सांस्कृतिक और राष्ट्र और दुनिया के आदर्श है। तो इन्हें स्वीकारने में किसी को असहजता महसूस नहीं होनी चाहिए।
आपकी politics में जो जर्नी स्टार्ट हुई वो कहाँ से स्टार्ट हुई एंड फिर कांग्रेस से आप बीजेपी में भी आए, तो उसके बारे में थोड़ा जानना चाहूँगा।
देखिए, मैं एक बहुत ही साधारण घर से एक साधारण लड़का आप ही की तरह और जो दर्शक आपके देख रहे हैं उन्हीं की तरह। ऐसा नहीं कि मेरे कोई बाप दादा बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, कोई गवर्नमेंट में था, कोई मंत्री था। यहाँ तक कि हमारे परिवार में और हमारे पूरे समाज में सरकार की भी नौकरी करने वाले बहुत कम पाए जाएंगे। तो इतना डिटैचमेंट या डिस्टेंस था सरकार या politics से। तो तो मेरे फादर की बहुत कम एज में डेथ हो गई थी, मैं लगभग पाँच या छः साल का था। पर तब से ही मेरे मन में था कि सार्वजनिक ज़िंदगी में कुछ ना कुछ करना है, पर तब क्लियर नहीं था कि केवल politics करना है या क्या करना है, ये अभी क्लियर नहीं था। तो स्टार्टिंग तो मुझे लगता था कि मीडिया भी हो सकता है, अलग-अलग क्षेत्र भी हो सकते हैं, पर मुझे लगता है टेंथ इलेवेंथ स्टैंडर्ड तक आते आते अराउंड फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन तक आते आते एज मुझे क्लियर हो गया था कि politics में ही कुछ ना कुछ करना है, इसलिए मैंने एन एस यू आई ज्वाइन की। एन एस यू आई जो यूथ विंग या स्टूडेंट विंग है Congress का, वो इसलिए ज्वाइन की क्योंकि हमारी टेक्स्ट बुक्स में या महाराष्ट्र की खासकर जो टेक्स्ट बुक्स में Congress का बड़ा वखान किया हुआ है कि भाई Congress ने आज़ादी दिलाई, Congress के इस परिवार ने सबसे ज़्यादा योगदान किया।
जी।
वो एक Congress ने अपने समय पर सारे अपने इतिहासकार और बाकी आइडियोलॉग्स को बैठाकर टेक्स्ट बुक और करिकुलम अपने हिसाब से बनाया था। तो हमको लगा, प्रभावित हुए कि भाई Congress इतनी अच्छी पार्टी है तो इसी में जुड़कर एक प्लेटफॉर्म मिलेगा देश के लिए कुछ करने के लिए। तो ज्वाइन की, पर ज्वाइन करने के बाद जो असलियत थी, जो वास्तविकता थी, वो जो किताबों में थी उससे कहीं ज़्यादा दूर थी या परे थी। तो वो आभास होते होते काफ़ी समय लगा। पर जब वो आभास हुआ कि यहाँ पर परिवार हित को राष्ट्रहित के ऊपर रखा जाता है, यहाँ पर मेरिट को नहीं केवल सरनेम को आगे रखा जाता है, तो फिर एक समय, एक स्टेज आया कि मैंने निर्णय किया कि भाई देखिए ऐसा है, देश की सेवा करने के लिए आए थे, किसी पार्टी के एक परिवार की सेवा करने नहीं आए थे। तो परिवारवाद के विषय पर 2017 में मैं one of the early ones था जिसने Congress छोड़ी थी। उससे पहले केवल हेमंता बिस्वा शर्मा जी ने छोड़ी थी। उसके बाद मुझे लगता है कि लंबे समय तक मैं बाहर रहा, politics के, मीडिया में था, और 2021 नवंबर को मैंने बीजेपी ज्वाइन की। और मुझे लगता है कि जितने लोगों ने अभी बीजेपी ज्वाइन की है, चाहे Congress से ही हो या चाहे अन्य दलों से हो, वो हर एक व्यक्ति ये स्वीकारता है जो बात मैंने 2017 में या उससे पहले कही थी कि एक तो rahul gandhi जी वो नेतृत्व तो नहीं दे पा रहे हैं, दूसरा परफॉर्मेंस पे नहीं केवल परिवार पे सब कुछ तय होता है, तीसरा कि Congress पार्टी अपने हित को ऊपर रखने के लिए देश हित से भी समझौता कर सकती है, चाहे वो आतंकवाद के विषय पे हो, चाहे वो तुष्टिकरण के अलग-अलग विषयों पर हो।
कही थी।
तो ये तीनों चीज़ों पर मैं विंडिकेट हुआ हूँ, ऐसा मुझे लगता है ज़्यादातर लोग कहेंगे जब कई सारे लोग आज ज्वाइन करके आते हैं और वही कारण बताते हैं कि भाई इसलिए Congress छोड़ी हमने।
ओके, अब मैंने ये भी देखा कि आप इनिशियल डेज़ में आपने सोशल मीडिया भी मैनेज किया है पार्टीज़ के लिए।
हाँ, क्योंकि क्या था कि उस समय सोशल मीडिया जस्ट आगे बढ़ रहा था, 2011-12 की बात है, पर उस व्यापकता से सोशल मीडिया स्प्रेड नहीं हुआ था, डिजिटल मीडिया स्प्रेड नहीं हुआ था, क्योंकि 2014 से पहले खास करके 2004, 5, 6, 7 अगर उसमें देखें आप तो बहुत शायद यंग रहे होंगे, या आपकी पैदाइश कौन से वर्ष की है?
91।
चलिए, तो आप तो फिर भी थोड़ी बहुत स्थिति में थे, पर उस समय पर भी आ, एक तो इंटरनेट का पेनिट्रेशन इतना नहीं था, सबके घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन नहीं होते थे, मोबाइल फ़ोन्स हम इंपोर्ट करते थे, बहुत एक्सपेंसिव होते थे, क्योंकि डेटा कनेक्टिविटी इतनी स्पीड वाली नहीं थी, उसका इतना कंपटीशन उसमें नहीं था, बहुत लिमिटेड प्लेयर्स थे, तो कॉस्ट बहुत हाई था और सोशल मीडिया भी उतना बड़ा नहीं था।
हम्म यस यस नहीं था। I also started in 2011 my career.
Exactly exactly. पर 2014 के बाद अगर आप देखेंगे तो नरेंद्र मोदी जी के बाकी के काम तो दूर की बात है, सिर्फ इस एरिया में अगर आप काम देखेंगे डिजिटल इकोसिस्टम में, तो जो कुछ हज़ार किलोमीटर के ऑप्टिकल फाइबर थे इंटरनेट कनेक्टिविटी के, उसको मोदी जी ने पिछले 10 वर्षों में 6 लाख किलोमीटर किया है।
हम्म
मतलब हर गांव और शहर इंटरनेट कनेक्टिविटी से जुड़ गया है। ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी आज 80 करोड़, समझ आप, हाँ, पहुंच चुका है।
पहुँच चुके हैं यस
फिर मोबाइल फ़ोन्स 80 करोड़ लोगों के हाथ में आज स्मार्टफोन पहुंच चुका है। और जहां दो मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी 2014 से पहले, आज 200 मैन्युफैक्चरिंग कंपनी इंडिया में है।
इंडिया में है।
इसका मतलब हम इंपोर्ट नहीं करते मोबाइल फ़ोन, अभी हम एक्सपोर्ट करने की स्थिति में। एप्पल आईफोन, पिक्सल फ़ोन और सैमसंग के भी फ़ोन आज भारत में बनते हैं और एक्सपोर्ट हो रहे हैं टेन बिलियन डॉलर्स के।
हम्म बन रहे हैं यस
और इतना व्यापक नेटवर्क डिजिटल इकोसिस्टम का फैलाया गया, स्पीड्स को बढ़ाने के लिए फाइव जी और उसके आगे भी हम लोग अब जा रहे हैं, तो इसमें rates of internet dropped steeply. तो जो एक समय पर तीन सौ रुपया जीबी होता था डेटा, आज नौ रुपये जीबी है।
हम्म
इसीलिए ये सारी चीज़ें एक हुई, तब ये सारा मशरूम हुआ। और डिजिटल स्पेस में भी आप देखिए स्टार्टअप्स जो आए हैं या जो डिजिटल अभी आप लोग पॉडकास्टिंग कर रहे हैं, देख रहे हैं, ये बूम हुआ है, ये इसी के कारण हुआ है।
हम्म एकदम हाँ जी यस
क्योंकि आप मान लीजिए कि आप अगर मनमोहन सिंह के ज़माने में रहते हैं तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर जीबी एक व्यक्ति एवरेज थर्टी जीबी कंज्यूम करता है, तो family of five one fifty GB consume कर रही है। One fifty GB into three hundred means forty five thousand.
मतलब India का जो Digital revolution जो जियो ने एकदम चेंज किया जब 2016 के उनके मतलब मोदी मोदी जी जब वो लेके आए then उसके बाद जियो ने भी अपना जैसे ही
नहीं नहीं, जियो ने नहीं, मोदी जी ने चेंज किया। हाँ हाँ हाँ, नहीं वो तो एक, चलो मैं प्राइवेट कंपनी का तो नहीं बोलूँगा, ये देखिए प्राइवेट कंपनीज आने को है, हाँ, तो मुझे लगता है कि एक गवर्नमेंट ने और जो एक हमारे शासन प्रशासन ने एक स्ट्रक्चर खड़ा किया, उस पर तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग जुड़ते हैं और अपना आगे बढ़ाने का काम करते हैं।
मतलब हाँ बट मतलब गवर्नमेंट ने एक वो स्ट्रक्चर निकाल दिया उनके लिए। हम्म उस पे यस
तो मैं ये कह रहा था कि मनमोहन सिंह के ज़माने में अगर एक फैमिली ऑफ फाइव रहती और वो वन फिफ्टी जी बी कंज्यूम करती तो उसका कॉस्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड आता।
यस
आज वन फिफ्टी जी बी उसी कॉस्ट से अगर दस रुपये के रेट से देखें तो पंद्रह सौ रुपये का है। तो ये डिफरेंस है ज़मीन आसमान का। इसकी वजह से जो है आप देख सकते हैं कि कैसे डिजिटल इकोसिस्टम बढ़ा है। और केवल ये प्राइवेट सेक्टर स्पेस में नहीं कि पॉडकास्टिंग या अब तो या यूपीआई का भी आप देख सकते हैं कि पेमेंट्स आप लास्ट कैश में पेमेंट कब की आपने,
सब जगह जी इंडस्ट्रीज एंड ऑल यस हम्म बहुत दिन हो गए, याद ही नहीं।
हाँ तो आज भारत में 46 percent of global real time digital payments हो रहा है। एक समय पे केवल कुछ लाख ट्रांजैक्शंस होते थे डिजिटल पेमेंट के, आज 10 बिलियन ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो चेंज हुआ, और उस समय पे वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर, बहुत विद्वान लोग खड़े होकर कहते थे कि कौन इस्तेमाल करेगा। आज आप मॉल में भी जाते हैं तो ये डिजिटल पेमेंट करते हैं, और मॉल के सामने जो टपरी लगी है वहाँ पर भी आप डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं।
वहाँ भी हाँ। हाँ, लोग यस यस लोग चाय पीते हैं उसकी पेमेंट भी जी पे वगैरह करते हैं हाँ।
फूल सब्जी वाला भी डिजिटल पेमेंट ले रहा है। कई बड़े एम्बेसडर्स और कई बड़े राष्ट्रीय अध्यक्ष आते हैं भारत, तो उनके लोग उनको दिखाते हैं कि भारत में ये इस प्रकार का ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम है जो हमारे यहाँ नहीं है।
हम्म, ऐसे। हम्म,
और इसमें एक और चीज़ की गई है, हम लोग केवल प्राइवेट सेक्टर देख रहे हैं, पब्लिक सेक्टर में ये इतने फ़ोन आ गए सबके पास। मोदी जी ने सबसे पहले सबके बैंक अकाउंट खुलवा दिए थे, पचपन करोड़ बैंक अकाउंट। वो बैंक अकाउंट मोबाइल से लिंक कर दिए गए, और ये जनधन, आधार और मोबाइल फ़ोन की ट्रिनिटी से जो अब ये लिंक्ड हो गया है, तो अब जो डायरेक्ट पेमेंट हम लोग करते हैं, अगर मान लो कोई स्कीम है गरीबों की, तो गरीब को मान लो घर के लिए कुछ लाख रुपए मिलते घर बनाने के लिए, तो पहले क्या होता था कि गरीब लाइन में लगता था, उसको मान लो एक लाख रुपए लेने तो बीस हज़ार रुपये कमीशन देना है।
हम्म, अब वो नहीं रहा।
अब वो सीधा उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहा है। किसान सम्मान निधि करोड़ों किसानों को मिल रही है। किसान को अपना ही हक लेने के लिए पहले बिचौलिए को पैसा देना पड़ता था, अब ये मोदी जी क्लिक करते थर्टी सेकेंड्स में ग्यारह बारह करोड़ किसानों को पैसा मिल जाता है। तो इस प्रकार से थर्टी लाख करोड़ रुपीस जो सोशल वेलफेयर का स्पेंडिंग है, ये गरीबों के खातों में डायरेक्टली बैंक अकाउंट में मोबाइल फ़ोन और जैम ट्रिनिटी से पहुंच गया। इसमें एक भी लीकेज नहीं, ट्रांसपेरेंटली हुआ।
हम्म,
और एक समय था कि एक रुपया भेजा जाता था केंद्र से, दिल्ली से, तो गरीब के पास पहुंचते पहुंचते सिर्फ पंद्रह पैसा पहुंचता था। ये मैं नहीं कह रहा, राजीव गांधी कह गए थे।
खुद करना जी।
आज तीस लाख करोड़ पहुंचे। अगर मान लो कि राजीव गांधी की सरकार होती तो पच्चीस लाख करोड़ खा जाते। तो ये कर, हाँ, तो कल आपने ध्यान दिया है इंडिया टीवी के स्पीच का, तो और 95 परसेंट खा जाते।
साथ में झाड़ू भी जुड़ गया है तो मैंने ध्यान दिया। जी जी जी। बिल्कुल।
बिल्कुल सही बात है। और कोविन में भी आपने देखा, कोविन ऐप, कोविड के टाइम पे कोविन ऐप ने जिस प्रकार से 200 करोड़ से ज़्यादा टीके लोगों के लगे, तो वो ऐप पे लगे, आपका सर्टिफिकेट भी ऐप पे होगा।
हम्म वहाँ पर है। जी।
तो ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन भारत का हुआ है और ये one of the success stories of Modi government.
मैं आपकी ये स्किल का राज जानना चाहूँगा कि जो आप इतने दमदार जवाब देते हैं, कहाँ से ये स्किल अंदर आई, कुछ एक्सपीरियंस?
स्किल के पीछे केवल एक ही रहस्य है कि मैं सच बोलता हूँ। मोदी जी का काम ऐसा है तो सच बोलने वाले को स्किल की आवश्यकता नहीं, केवल फैक्ट की आवश्यकता होती है। स्किल इसमें कुछ नहीं है, ये स्किल तो सबके पास है, पर क्योंकि देखिए, Congress में क्या है कि उनको झूठ बोलना पड़ता है, झूठ बोलने के लिए याद रखना पड़ता है।
जी।
अच्छा, इसका झूठ बोलना है या उसका झूठ बोलना है। अब इनके एक परिवार ने सालों से एक ही झूठ चला रखा है, गरीबी हटाओ।
हम्म,
मतलब सोचिए, नेहरू जी बोले गरीबी हटाओ, फिर इंदिरा जी बोल रही, फिर राजीव जी बोल रहे, फिर सोनिया जी, मनमोहन जी बोले, अब राहुल जी भी वही बोले गरीबी हटाओ।
सेम जी।
तो अब कितने गरीबी हटे, कितने गरीब हटे नहीं हटे, ये सारी झूठ याद करके आना है, तो इसमें तो बहुत मुश्किल हो जाती है। मोदी जी ने कोई गरीबी हटाओ का नारा नहीं दिया।
हम्म,
वो आए तब से लेकर अब तक 25 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला।
जी।
वो आए 80 करोड़ लोगों को राशन दिया, 11 करोड़ लोगों तक नल से जल, 12 करोड़ लोगों तक शौचालय, साढ़े तीन करोड़ लोगों तक घर के पक्के घर। तो ये काम करना, तो काम गिनवाना आसान है, और नारे गढ़ना, पर नारे ज़मीन पर कहीं नहीं है, तो उस पर झूठ बोलना और पर्दे डालना ये मुश्किल काम है।
मुश्किल है।
तो मेरी स्किल नहीं, सच, मोदी जी सच्चा काम करते हैं, पक्का काम करते हैं, तो हमारे लिए आसान है।
हाँ, काम आसान है इसलिए दमदार जवाब अपने आप निकलते हैं।
काम मुश्किल है, वो काम मुश्किल करते हैं, पर हमारे लिए बोलना आसान है क्योंकि वो काम हुआ है।
काम किया गया
किसी को भी काम दिख सकता है। आप एक युवा हैं, अभी आप मुझे बताइए कि इस देश में 2014 से पहले केवल 70 एयरपोर्ट्स थे। इतना बड़ा देश, ओनली 70 एयरपोर्ट्स। और जो 70 साल में 70 एयरपोर्ट्स बने, आज मोदी जी ने उसको 148 कर दिया।
ऑलमोस्ट डबल।
जो पहले हमारे देश में 95,000 किलोमीटर हाईवे, आज 1,45,000 किलोमीटर हाईवे। 11 किलोमीटर पर डे बनता था हाईवे, आज 37 किलोमीटर्स बन रहा है।
थर्टी।
5 शहरों में मेट्रो थी, आज 20 शहरों में मेट्रो पहुंची है। तो ये मोदी जी का जो काम है ये दिखता भी है, ऐसा नहीं है कि ये कागज़ों में काम है, दिस इज़ वेरी विजिबल. और आप देखिए बेस्ट एयरपोर्ट्स बने, आप केम्पेगौड़ा टर्मिनल 2 बेंगलुरु का देखिए, आप जैसे पॉडकास्टर्स के लिए तो बहुत सुंदर जगह है, वहाँ पे अगर सहयोग से फ्लाइट लेने का मौका मिले तो उसको ज़रूर दिखाना। इट्स अ बेस्ट, लोग वहाँ जाते हैं इंटरनेशनल टूरिस्ट, वो भी देखकर हैरत में रहते हैं कि भाई ये सिंगापुर दुबई का एयरपोर्ट नहीं, ये भारत का एयरपोर्ट है।
हम्म। कि इंडिया ने क्या बना दिया। हम्म।
ये स्टैंडर्ड का काम है। ट्रेन्स के रेलवे स्टेशंस, अभी हज़ारों रेलवे स्टेशन का कायाकल्प किया जा रहा है। तो नए रेलवे स्टेशन कैसे बन रहे हैं कि जैसे एयरपोर्ट में अपने पास फैसिलिटी होती है, हम लाउंज में बैठे हैं, वाईफाई है, एसी है, कूलिंग है, पानी ठीक है, बैठने की जगह है, कई बार इंतज़ार करना पड़ा, वैसे रेलवे स्टेशन बने। और छोटे बड़े बड़े शहरों के भी बने, छोटे के भी, चंडीगढ़ का भी शायद रेलवे स्टेशन, Vande Bharat trains, एक नई एस्पिरेशनल लेवल है।
छोटे चलो बन रहा है। जी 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 almost. Hmm.
ट्रेन्स में आप ट्रैवल करो, धीरे धीरे करके सबके पास वो ट्रेन आ जाएगी, पर वो लेवल की ट्रेन जिसमें कि क्लीनलीनेस, स्वच्छता, सुरक्षा, सेफ्टी, टाइम, ये सारी चीज़ें जो है, ये मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का काम मोदी जी कर रहे हैं और ये हो रहा है ज़मीन पर।
I am sorry for asking this question, थोड़ा सा पर्सनल है, ऑल्दो आपने पब्लिकली उस चीज़ को काफ़ी बार बताया भी है, बट I feel कि कुछ और भी है।
हम्म हम्म हम्म
आप अपने बड़े भाई से बात नहीं करते हैं, पिछले काफ़ी टाइम से आपकी बात भी नहीं हुई, आपने बताया।
हम्म।
क्या सिर्फ ये पार्टी की वजह से ही है, आइडियोलॉजी की वजह से ही है, या कुछ और भी है?
देखिए, अपने सिद्धांतों के प्रति आपको पूर्ण तरीके से वफादार रहना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपके सिद्धांत सही है तो सिद्धांतों के लिए यदि आपको अपने परिवार के खिलाफ भी या परिवार के साथ भी कुछ उस पर आपको सैद्धांतिक मतभेद होते हैं तो उसमें आपको समझौता नहीं करना चाहिए, क्योंकि सिद्धांत सबसे ऊपर होते हैं। मुझे लगता है कि मेरा सिद्धांत ये था और हमारे और मेरे भाई में अंतर केवल इतना है कि वो भी वफादार है, मैं भी वफादार हूँ। मैं देश के प्रति हूँ, वो परिवार के प्रति है। वो परिवार में देश को देखते हैं, मैं देश में परिवार को देखता हूँ। उनको लगता है Rahul gandhi मेरिट नहीं है, टैलेंट नहीं है, परफॉर्मेंस नहीं है, परिवार बड़ा है उसका। मुझे लगता है मोदी का परिवार नहीं है, पर मोदी परफॉर्म करता है। तो ये अंतर है। अब मैं, क्योंकि वो गांधी मेरे बड़े भाई है, तो क्या मैं इस सिद्धांत का सपोर्ट करूँ कि नहीं मेरिट के ऊपर परिवार आता है? क्योंकि वो मेरे बड़े भाई है तो मैं क्या इस सिद्धांत का सपोर्ट करूँ जो उनका सिद्धांत है कि परिवार ही सब कुछ है? नहीं, ये नहीं कर सकते। और सिद्धांतों के लिए तो आपने देखा होगा कि लड़ाई महाभारत की सिद्धांतों पे हुई।
मेरे मन में
कौरव बनाम पांडव जो हुआ, तो वही मैं कह रहा हूँ, तो कौरव और पांडवों की भी लड़ाई, वो तो हालांकि कजिन्स थे।
वही एक वो आ रहा था अभी जी हाँ। हम्म, हम्म।
तो जब कजिन्स के बीच में धर्म की स्थापना के लिए इतना बड़ा महायुद्ध महाभारत का हुआ, तो हम दोनों तो वैसे भी छोटे लोग हैं, तो हम दोनों के बीच में सैद्धांतिक लड़ाई तो हो ही सकती है।
मुझे अभी कर्ण की याद आ रही थी कि जैसे वो अपने फ्रेंड के लिए वहाँ खड़े थे पता होते हुए भी, तो वैसे ही <laughs> नहीं आपकी नहीं, मतलब बड़े <laughs> हाँ, मैं उनकी बात
हम्म हम्म वैसे मेरी स्थिति कर्ण वाली नहीं है, मैं तो पांडवों में अपने आप को गिनता हूँ। अब वो क, हाँ, वो अब पता नहीं युयुत्सु भी बन सकते अगर चाहे तो, कर्ण बनना ही ज़रूरी नहीं है।
जी।
युयुत्सु जो थे वो श्री कृष्ण ने उनकी सहायता लेकर कौरवों को हराया था।
कब आया था जी।
तो उनके ऊपर है कि उनको कर्ण बनना है, युयुत्सु बनना है या जो भी बनना है।
So this is the pure only reason,
हाँ, यही है, उसके अलावा और कोई ऐसे कोई मतभेद नहीं है।
मतभेद नहीं है
वो तो अब उनको एक बेबी बॉय भी डिलीवर हुआ एक साल पहले, जो मेरा भतीजा है, तो मुझे बड़ा उनसे आ, मतलब लगाव भी है और मैं मिलता भी हूँ जब पूना जाता हूँ उनसे, वो बच्चे से मिलता भी हूँ, मैं खेलता भी हूँ।
जी। यस जी। मुझे लगता है कि बीजेपी की जो सोशल मीडिया मार्केटिंग की स्ट्रेटजी है वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल की है और कांग्रेस कहीं ना कहीं उस चीज़ में बहुत पीछे है। एंड बीजेपी ने जिस लेवल पे पूरा का पूरा डिजिटली यूटिलाइज किया हुआ है वो बहुत बेटर किया हुआ है, लेकिन कांग्रेस पीछे है। वाई वो क्यों नहीं कर पा रहे?
देखिए, Congress party में जो ये आप बता रहे हैं ये सिम्टम है।
कि ये लोग कम्युनिकेशन में पीछे हैं या सोशल मीडिया में पीछे हैं या चुनाव जीतने में, ये सिम्टम्स है। मूल कॉज है लीडरशिप। जब लीडरशिप अच्छी होती है कहीं पर भी, चाहे आपकी कंपनी में लीडरशिप अच्छी हो, चाहे कोई खेल में लीडरशिप अच्छी हो या politics में, पार्टी में लीडरशिप अच्छी हो, तो सारी व्यवस्थाएं इंप्रूव करती है। क्योंकि लीडर जो होता है वो किसी से इनसिक्योर नहीं होता, वो टैलेंट को प्रमोट करता है। मान लीजिए कि आपका इस कंपनी के सीईओ, वो सीईओ एक बजे तक जागते ही ना हो, वो सीईओ का ध्यान केवल अपने ही मतलब अय्याशियों में लगा रहा हो, वो सीईओ जो है कभी किसी की सैलरी दी नहीं दी, किसी का कुछ दिया नहीं दिया, वो सीईओ का कोई रोड मैप नहीं कि भाई कंपनी का एक्सपेंशन कैसे करना है, तो वो सीईओ के तहत कंपनी का चाहे सेल्स हो या कंपनी का आउटरीच हो या कंपनी का सर्विस हो, ये तीनों गिरेगा।
हम्म।
तो वैसे ही लीडरशिप अगर कांग्रेस में नहीं है तो कांग्रेस का वोट के लिए आउटरीच या कम्युनिकेशन के लिए आउटरीच थ्रू मीडिया और थ्रू सोशल मीडिया, ये गिरेगा ही गिरेगा। और यही होता आ रहा है। एक इनकॉम्पिटेंट लीडर आपके पार्टी या कंपनी या फॉर्च्यून्स या टीम के फॉर्च्यून्स को कभी रेज नहीं कर सकता।
चेंज।
तो लीडरशिप की कमी है। लीडरशिप इनको देखना है कि लीडरशिप कैसे हम ऐसी दे जो मेरिट बेस्ड हो। इनको मेरिट से बहुत तकलीफ है। कांग्रेस की मूल जो प्रॉब्लम है वो मोदी जी से क्यों नफरत करते हैं? मोदी जी से इसलिए नफरत नहीं करते क्योंकि मोदी जी की politics हिंदुत्व वाली है या इनको बड़े मुसलमानों की चिंता है, कुछ नहीं है। कांग्रेस तो मुसलमानों के प्रति और सांप्रदायिक है।
यस।
कांग्रेस तो देखो, कांग्रेस तो बहुत नुकसान करती है मुसलमानों का। कांग्रेस तो बहुत उसके मन में वैमनस्य और जहर भरा है सिखों के खिलाफ। सिख नरसंहार तो कांग्रेस नहीं करवाए, राजीव गांधी ने करवाए। तो कांग्रेस माइनॉरिटी को प्यार नहीं करती, कांग्रेस केवल अपने आप से प्यार करती है। और कांग्रेस की जो मानसिकता है इसके चलते कांग्रेस पार्टी इस स्थिति में आ चुकी है कि कांग्रेस जो है लगातार वीक होते जा रही है, पर उसको अपने परिवार से आगे कुछ नहीं दिख रहा, उसको ये परफॉर्मेंस नहीं दिख रहा, मेरिट नहीं दिख रही। तो इसी के चलते आज कांग्रेस की दुर्दशा बन चुकी है।
तो क्या इस बार के रिजल्ट्स में सोशल मीडिया का बहुत अहम रोल होने वाला है, ऐसा लग रहा है आपको?
2014 से ही सोशल मीडिया का बहुत अहम रोल रहा है और 2014 से अब 24 में जब हम आए हैं तो मुझे लगता है वो रोल और भी मैग्नीफाई, एम्पलीफाई हुआ है और आगे जाके और भी होगा।
जी।
और ये एक अच्छा ट्रेंड है। इसलिए 2000 से पहले 2000 से पहले 1990s में हमारे देश में पहले तो एक ही चैनल था, डीडी नेशनल चैनल था। फिर प्राइवेटाइजेशन शुरू हुआ तो बाकी चैनल्स आने लगे, जैसे जी न्यूज़ आ गया, एनडीटीवी आ गया और फलाने चैनल्स आने लगे। तो मतलब उसमें थोड़ी और कंपटीशन आने लगी, पर वो चैनल्स हैंडफुल थे। हैंडफुल चैनल्स में हैंडफुल बड़े पत्रकार, वो सब सत्ता के इर्द गिर्द घूमने वाले, फ़ोन लगा के मंत्रालय डिसाइड करने वाले। तो उनका सत्ता के साथ ऐसा कोजी रिलेशनशिप था, तो सत्ता को पसंद ना आए तो वो न्यूज़ गिरा दो, जो सत्ता को पसंद आए वो न्यूज़ चला दो, मंत्री तय करो, मंत्री हटाओ। तो ये करने की वजह से उनका एक, मैं कह सकता हूँ, इंसेस्चुअस रिलेशनशिप था। अब जो 2014 के बाद क्योंकि इतनी बूम आई डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया में, तो हर एक व्यक्ति जिसके हाथ में मोबाइल फ़ोन है वो जर्नलिस्ट बन गया। अब तो आज आप, आप मान लीजिए कि आपको कुछ गलत लगता है तो आपने एक वीडियो बना के रिकॉर्ड करके ब्रॉडकास्ट कर दिया।
हर कोई।
You may get more views than the channel views of that channel in the entire country.
channel itself, yes,
तो आप भी एक ब्रॉडकास्टर, एक जर्नलिस्ट बन गए। तो मोदी जी ने जो पावर 80 लोगों के हाथ में थी, 140 लोगों के हाथ में थी, वो पावर आज 140 करोड़ के हाथ में दे दी।
चलो
और ये पावर 140 करोड़ के हाथ में जैसे आई तो एक डेमोक्रेटाइजेशन, लोकतांत्रिकरण हो गया है इंफॉर्मेशन का और स्पेस का। मतलब कि अब हजारों लाखों जर्नलिस्ट, हजारों लाखों live reporting, broadcasting, commenting, critiquing हो रहा है।
सब चल।
तो हम और मजबूत डेमोक्रेसी बने हैं because of social media. Social media की वजह से कितने केसेस में भी कार्रवाई हुई है जिसमें पहले कार्रवाई नहीं होती थी।
तो अभी जिस तरह से सोशल मीडिया और ये इंडस्ट्री आईटी बहुत फास्ट बूमिंग है, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है, आई पर्सनली बिलीव कि जैसे गवर्नमेंट ने हेल्थ से आयुष मिनिस्ट्री को अलग से बना दिया, तो सेम ऐसे ही इसके लिए भी उनको एक मिनिस्ट्री अलग कर देनी चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में एआई, आपका वेब 3.0 और जितना भी ये हमारा क्रिप्टो एंड ऑल सब कुछ है, ब्लॉकचेन, इन सब के लिए एक अलग से मिनिस्ट्री होनी चाहिए। क्या आपको
आईटी कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री अलग से ही है।
नहीं, एक अलग से आईटी है, बट इसके लिए पर्टिकुलरली क्योंकि वेब, एआई और ये सारी चीज़ें जो
देखिए, मुझे लगता है कि वो तो एक मैटर ऑफ, मुझे लगता है डिटेल है कि भाई will it be beneficial to have this ministry integrated with say communications and IT in general, या इसको डिपार्टमेंट के रूप में चला जाए, वो तो डिपेंड करता है। ऑफ कोर्स इसका स्कोप बढ़ते जा रहा है, पर कभी-कभी ये भी होता है कि you don't want कि साइलोज में काम हो, इसीलिए कुछ चीज़ों का इंटीग्रेशन भी होता है। जैसे कि पहले हम लोग के मिनिस्ट-, कुछ मिनिस्ट्रीज जो होते थे अलग-अलग होते थे, तो मुझे लगता है कि एक इंफ्रास्ट्रक्चर मिनिस्ट्री होनी चाहिए जिसमें कि आप अलग-अलग, अ, जो फॉर्म्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ट्रैवल है, उसको इंटीग्रेट करें, ताकि फिर आपको एक होलिस्टिक प्लान दिखे।
और वो होलिस्टिक प्लान के साथ आप काम करते हो तो फिर आप एक मिशन और एक विजन के साथ काम करते हो। साइलोज में अगर आप काम करोगे तो फिर वो काम आप किसी दिशा में और कोई और इस दिशा में। तो while there might be some advantage to having a more specific approach towards this ministry, there may also be some advantage in having a holistic approach. देखते हैं, पर अगली गवर्नमेंट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ये मौका मिलेगा, विशेष अधिकार मिलेगा, वो तय करे तो वो तय करेंगे।
नहीं, ज़रूर कर सकते हैं वो, करना चाहे तो।
हम्म
सोशल मीडिया का ही ज़माना, एक आखिरी सवाल इसी के रिलेटेड, यूट्यूब आप देखते ही हैं, ध्रुव राठी, आपने सुना होगा उन्हें, क्यों हमेशा वो बीजेपी के अगेंस्ट, गवर्नमेंट के अगेंस्ट ही हर चीज़ बोलते रहते हैं?
हम्म हम्म। पहले तो उनको ये अधिकार है कि वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट या बीजेपी के अगेंस्ट बोले, इसमें कोई समस्या की बात नहीं है। हम एक डेमोक्रेसी है, चाहे वो व्यक्ति देश में रहकर बोले या विदेश में जैसे रहते हैं, जर्मनी में या कुछ, तो जर्मनी में रह के बोले। सवाल ये है कि क्या आप लोगों को आप अवेयर करवा रहे हैं या आप लोगों को मिस इन्फॉर्म कर रहे हैं, और वो आपकी विश्वसनीयता तय करेगा। व्यूज़ आने से विश्वसनीयता नहीं तय होती है। व्यूज़ मैं बोलूँगा तो देखिए, मतलब not in a negative way, मैं तो बड़ा पसंद करता हूँ, कैरी मिनाटी के भी व्यूज़ आते हैं और भी सारे यूट्यूबर्स हैं उनके भी व्यूज़ आते हैं, पर क्या अगर कैरी मिनाटी आपको पॉलिटिकल चॉइस एक्सरसाइज करने बोलेगा तो आप उसको उतने सीरियसली लेंगे as oppose to Carry Minati कुछ और बोले तो?
हम्म, हम्म। जी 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 जी।
नहीं, क्योंकि उसका डोमेन एक्सपर्टीज कुछ और है और आप उस पर तब भी विश्वास कर लोगे अगर वो ईमानदारी से अपनी बात को फैक्ट्स के साथ, ईमानदारी के साथ, बिना मिस इन्फॉर्म किए या बिना झूठ बोले या बिना हिपोक्रेसी शो किए करे, तब भी आप उसकी बात का विश्वास कर सकते हो, even though is not domain expert.
अलग है। जी।
यहाँ पर क्या हो रहा है कि मान लीजिए अभी आपने डिक्टेटर की बात की, तो डिक्टेटर कौन? नरेंद्र मोदी। रोज़ नरेंद्र मोदी जी को पाँच से लेकर दस बजे तक शाम को गालियाँ पड़ती है, पर उन्होंने एक भी एफ आई आर नहीं की। ममता दीदी के खिलाफ एक व्यक्ति ने फेसबुक पे कार्टून शेयर किया, उसको ग्यारह साल केस भुगतना पड़ा। डिक्टेटर कौन? मोदी, नॉट ममता। जब भी चुनाव पश्चिम बंगाल में होते हैं तो वहाँ पर हिंसा होती है और टीएमसी के कार्यकर्ता, अभी भी आपने देखा होगा नंदीग्राम में हिंसा हो रही है, वहाँ पे टीएमसी के कार्यकर्ता विपक्ष पे हमला करते हैं। एक बार तो हजारों सीटों पे चुनाव नहीं हो सका पंचायती, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि क्या चल रहा है, डिक्टेटर कौन? मोदी, नॉट ममता। एक छोटे से मामले पर किसी पर केस कर दिया था एक यूट्यूबर मनीष कश्यप पे तमिलनाडु की सरकार ने। डिक्टेटर कौन? मोदी, नॉट तमिलनाडु की सरकार। Congress पार्टी जब सत्ता में थी तब उसने सिक्सटी सिक्स ए लाया, उसने हजारों लोगों पे सेडिशन लगा दिया। मजरूह सुल्तानपुरी एक बहुत बड़े लिरिक्स राइटर थे, नेहरू जी ने उनको सिर्फ हिटलर बोलने के लिए दो साल जेल में डाल दिया।
जी।
पहली हमारी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उस पर पहला अमेंडमेंट लाने का काम नेहरू जी ने किया, जिससे कि अंकुश लगा। इंदिरा जी ने इमरजेंसी लगाई, डिक्टेटर कौन? मोदी।
अभी एक हमारे दिल्ली के है मिस्टर केजरीवाल, उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, कोर्ट ने उनको राहत नहीं दी, सुप्रीम कोर्ट ने उनको 10, 20, 21 दिन की कैंपेनिंग की मोहलत दी।
Thank you. हम्म।
राजनाथ सिंह जी इमरजेंसी में जब जेल में थे तब उनकी मदर की डेथ हो गई, वो डेथ पे आना चाहते थे, कोर्ट ने उनको राहत नहीं दी।
हम्म।
डिक्टेटर कौन है? इंदिरा जी ने, जिसने इमरजेंसी लगाई, जिसमें राजनाथ जी को एक दिन की मोहलत अपनी माँ से मिलने नहीं दिया गया अपनी अंतिम संस्कार के लिए मदर की। पर यहाँ पर प्रचार करने के लिए आपको मोहलत मिल रही है और आप प्रचार के समय पर स्वाति मालीवाल से दुराचार कर रहे हो। डिक्टेटर कौन? मोदी। तो ये नैरेटिव है। मैं आपको इसका एक और उदाहरण देता हूँ, और ये अन्ना मलाई जी ने समझाया था। ये लोग क्या करते हैं, इनका जो इकोसिस्टम है dhruv rathi वाला, ये फैक्ट्स के साथ खिलवाड़ करते हैं। अगर मैं बोलूँ आपसे कि एक स्टडी आई है, 33% of all the girl students in the colleges are marrying their professors. तो आप बोलेंगे अरे बाप रे, ये क्या चल रहा है? सामाजिक रूप से तो ये बड़ी समस्या है कि यार जो लड़की कॉलेज में जा रही है वो अपने प्रोफेसर से 33% शादी कर रही है, मतलब 33 girls percent girl students are marrying their professor, मतलब क्या चल रहा है, वातावरण क्या है कॉलेजेस का।
अच्छा, हम्म। हम्म।
अब मैं आपको बोलूं कि ये एक कॉलेज की बात है जहां पर 3 स्टूडेंट थे, एक गर्ल स्टूडेंट थी और वो गर्ल स्टूडेंट ने अपने प्रोफेसर से शादी कर ली।
उसको ऐसे परसेंटेज नरेशन
फैक्ट क्या है? 1 out of 3 students in one college who is a girl student married her professor. It is legitimate, it can happen. She's above 18, she can. प्रस्तुत क्या किया गया? 33% of all the girls in the colleges are marrying their professor. Factually तो उन्होंने ट्विस्ट किया है, पर ट्विस्ट करके नैरेटिव करके स्पिन करके दे दिया है। डेमोक्रेसी खत्म कब हुई? जब एक व्यक्ति को अपनी माताजी के अंतिम संस्कार में जाने नहीं मिला, जब पंचायती चुनाव में चुनाव नहीं होने देती है ममता दीदी, जब एक मीम शेयर करने पर कोलकाता पुलिस का नोटिस आ जाता है। और बताते क्या है डिक्टेटर कौन है? मोदी जी। क्यों? क्योंकि मोदी जी चुनाव जीत रहे। तो ये मुझे लगता है कि ये इनकी अलग-अलग मानसिकता। और, और देखिए ना, मोदी जी को पूरा विपक्ष गालियां बकता है, कोई कार्रवाई नहीं। Congress पार्टी में कोई rahul gandhi को आईना दिखा दे तो उसको पार्टी से बाहर कर देते। तो ये मुझे लगता है कि लोग भी देख रहे हैं कि कौन तानाशाह है और कौन नहीं है, वो लोगों को समझ में आता है।
पार्टी से बाहर कर, बाहर करने से एक चीज़ मेरे मन में यही आ रही है अगेन कि क्या Congress में इतने सारे, इतने सारे तो नहीं कहूँगा बट मेरे को जो जितने नज़र आते हैं बहुत सारे यंग और अच्छे लीडर्स भी हैं। आप सचिन पायलट जी को ले लीजिए, देवड़ा जी हैं,
आज ही वो मेरे साथ फ्लाइट में आए थे, चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ में ही है, पता नहीं कहाँ है।
अच्छा जी, सिंधिया जी तो इधर आ गए। वहाँ क्या लीडर्स की कमी है या क्या चल रहा है जो वो,
मैं आपको बताता हूँ, Congress में लीडर्स की कमी नहीं थी।
और उनको आगे भी नहीं आने देते?
मैं आपको बताता हूँ, Congress जो है, पहले तो आप समझिए कि Congress एक पार्टी नहीं है, Congress एक पारिवारिक फर्म है, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है।
जी।
और कांग्रेस का परिवार ही पार्टी है। तीन सदस्य है, सोनिया, राहुल, प्रियंका, यही डिसाइड करते हैं, यही डिसीजन लेते हैं, यही पार्टी है, बाकी सब नाम के हैं।
हम्म,
हमारे यहाँ पार्टी परिवार की तरह है, उनके यहाँ परिवार ही पार्टी है। अगर परिवार ही पार्टी है तो परिवार के अलावा और किसी की कोई हैसियत नहीं है। उसको ना स्पेस मिलेगी, अगर वो ज़्यादा टैलेंटेड रहा तो उसके पर काट दिए जाएंगे, उसके पैर काट दिए जाएंगे, ताकि वो परिवार से आगे ना बढ़ सके। ये जो इनटॉलरेंस और इनसिक्योरिटी है वो वाली भावना वहाँ पे है, क्योंकि इनको चाहिए कि कांग्रेस एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बने एक परिवार की। बीजेपी कहती है हम मेरिट की स्पेशल पर्पस व्हीकल है। मोदी में मेरिट है, मोदी आगे बढ़ाएगा। वाजपेयी में मेरिट था, वाजपेयी ने आगे बढ़ाया। आडवाणी जी में था, आडवाणी जी ने बढ़ाया। ऐसे हमारे 1980 से 2024 आते आते अब देखिए वेंकैया नायडू, वाजपेयी जी, आडवाणी जी, राजनाथ जी, अमित शाह जी, नड्डा जी, सब लोग अब अध्यक्ष रहे।
जी।
यहाँ पे कौन रहा 40 साल तक एक परिवार, उसके बाद अभी नाम के वास्ते खड़गे जी को बनाया।
हम्म।
खड़गे जी भी इधर उधर डिसीजन ले नहीं पाते, देखते हैं कि मैं लूँ ना लूँ, कोई मेरी सुन नहीं रहा, ये वो। तो क्योंकि कांग्रेस एक पारिवारिक एंटरप्राइज है, वहाँ पर टैलेंट की कोई स्पेस नहीं है। टैलेंटेड होना, मेरिटोरियस होना और कांग्रेस में होना ये सबसे बड़ा गुनाह है। फिर वहाँ पे अगर आपको रहना है या सर्वाइव करना है तो वहाँ पे आपको केवल साइकोफेंसी या चाटुकारिता चलेगी कि वो rahul gandhi बोले दुनिया गोल नहीं है, दुनिया चपटी है, तो आपको बोलना नहीं rahul gandhi सही बोल रहे हैं। rahul gandhi बोले सन ईस्ट से नहीं, सन जो है वेस्ट से राइज होता है, तो आपको बोलना नहीं sun is rising from west.
hmm.
तो ये आपने देखा भी होगा उनके जो अभी एक बहुत अनोखा किस्सा सामने आया, rahul gandhi के अनेकों पेट्स है। I am not talking about कार्यकर्ता, मैं कार्यकर्ताओं की बात नहीं कर रहा हूँ।
हम्म,
उनके एक पेट का नाम है यासा, कुत्ता है। मुझे भी कुत्तों से बड़ा प्रेम है, मेरे मदर के पास भी दो तीन हैं कुत्ते। तो उनके डॉग की तबीयत ठीक नहीं है, तो डॉग की तबीयत ठीक नहीं है, rahul gandhi जी उस पर पोस्ट करे या rahul gandhi जी उनके साथ रहे, कुत्ते के साथ रहे या वीडियो बने, ठीक है, समझ में आता है।
जी, फाइन।
हालांकि ये बातें अपने तक रखनी चाहिए, पूरी दुनिया को बताने की आवश्यकता है।
हम्म।
पर कांग्रेस के official office bearers, Supriya Shrinate IT cell की हेड, सुप्रिया भारद्वाज कम्युनिकेशन सेल की वो अब बड़ी नेता बन चुकी है। ओ we are praying for Yasa, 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 मेरा, मेरा यासा, ओ मेरा यासा, ओ मेरा यासा। ऐसे हम लोग रैली में तो सुनते ही हैं, मतलब अलग-अलग सार्वजनिक जगहों में ऐसे नारे लगते हैं।
जी।
ये ओ मेरा यासा है, it's not that, confuse मत करना किसी और नारे से।
जी, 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 जी।
ओ मेरा यासा, ओ मेरा यासा करके सब लोगों ने ट्वीट कर दिया उसके कुत्ते के लिए। तो ये अब मतलब कि rahul gandhi के पेट डॉग के लिए आपको मतलब उनके जूते नहीं, अब तो पेट डॉग के भी मतलब चीज़ों को आपको ट्वीट करना है, तो मुझे लगता है कि आत्मसम्मान भी तो कहीं नहीं बचता ना।
आप उन्हें as a leader rahul gandhi ji को कैसे देखते हैं?
मैं उनको देखता ही नहीं, जनता भी नहीं देखती उनको। जनता उनको लीडर नहीं मानती, आप लीडर मानते हो?
सी Congress के वो लीडर हैं।
नहीं, Congress तो Congress तो कुछ भी बोल सकती है। Congress तो बोल सकती है कि मैं मुसलमानों को संपत्ति दे दो सारी, Congress बोल सकती है आरक्षण दे दो मुसलमानों को, S C S T O B C. Congress के बोलने से क्या होता है? Congress तो मानती रहे, Congress जो मानना चाहे। Congress तो मानती है कि देश का बंटवारा हो जाए, Congress देश को ही नहीं मानती, बोलती India is not a country, is a union of states. Congress के मानने से क्या होता है? लोग माने, और लोग मुझे लगता है जब पचास चुनाव आप हारते हो तो Rahul gandhi लीडर नहीं है। Rahul gandhi देखिए ऐसा है, पर एक चीज़ मैं मानता हूँ Rahul gandhi की, नासा ने Rahul gandhi पे शोध करना चाहिए कि एक फेल्ड रॉकेट को बार बार कैसे लॉन्च किया जा सकता है। एक ही यान को बार बार उड़ाने के लिए जिस प्रकार से ये लोग लगे रहते हैं, Rahul gandhi की नैनीज बहुत है, उसको क्या बोलते हैं, दाइमा, दाइमा बोलते हैं, दाइमा या वो दाइमा होती है एक जो माँ नहीं रहती तो दाइमा पालन पोषण सब करती है आपका।
दाई माँ कह सकते हो, नानी कह सकते हो, तो पा, पा, हाँ जी, पालन पोषण करते हैं जी।
तो Rahul gandhi का सौभाग्य ये है कि उनकी माता जी के अलावा उनकी मीडिया की दाइमा है। वो मीडिया की दाइमा, Rahul gandhi चाहे कुछ भी बोल दिया अनाप शनाप, Rahul gandhi कुछ भी सेल्फ गोल कर दिया। अभी उन्होंने बोला कि मेरे परिवार की जो सरकारें थी उनका लोअर कास्ट के खिलाफ जो था अलाइन था सिस्टम, तो उसको भी डिफेंड करने आ जाते। तो Rahul gandhi और Congress के सारे कुकर्मों को डिफेंड करने वाली उनकी दाइमा बहुत है। तो वो अभी भी प्रयासरत है कि भाई Rahul gandhi लिफ्ट हो जाए, लॉन्च हो जाए, सेट हो जाए, पर Rahul gandhi लॉन्च नहीं हो रहा, चंद्रयान तीन लॉन्च हो गया।
अब ऑपोजिशन का देश में होना बहुत ज़रूरी है, प्लस स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन का होना और भी ज़रूरी है। बट do you believe कि ये अपोजिशन जो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, इसके पीछे भी वही है?
ऑपोजिशन ख़त्म नहीं हो रहा है। ऑपोजिशन की पार्टियाँ जो है, क्योंकि वो अपने आप को रिफॉर्म नहीं कर पा रही है, तो वो politics of competitive political space में वो सर्वाइव नहीं कर पा रही। जैसे आज भी हमें जो 2019 में वोट मिला है लगभग 37%, मतलब कि एवरी 10 वोटर्स में से three and half four voters ने वोट किया। और ये first past the post system है, ऐसा नहीं है कि नेहरू जी को 7 वोट मिल रहे थे 10 में से, या इंदिरा जी को 8 वोट मिल रहे थे, उनको भी उतने ही मिलते थे।
हम्म।
First past the post system में हमारे पास इतने वोट हमें मिल रहे हैं, हमारा बढ़ते जा रहा है, हमारा लक्ष्य है कि 50% से ज़्यादा हमारा वोट शेयर हो किसी दिन। हम पार्टी ऑफ सर्विस मतलब पावर में है, इसके बाद भी हमारा प्रयास है कि हम 50% प्लस वोट शेयर क्रॉस करें, ताकि ऐसा ना हो कि 4 लोगों ने वोट कर दिया 10 में से तो हम जीत गए।
जी, जी, हम्म।
Congress जो है उसका लगातार वोट शेयर घटता जा रहा है 2004 से, पर Congress कुछ कर नहीं रही है क्योंकि इतना स्पेस होने के बाद भी Congress ने अपना स्ट्रक्चर इतना ख़राब करके रखा है। तो स्पेस है पर स्ट्रक्चर ख़राब हो तो फिर जैसे मैं बोलूँ एक टायर पंक्चर होता है, टायर पंक्चर होता है तो टायर को पंक्चर हुआ है तो टायर को फिक्स तो करना पड़ेगा, पर टायर फिक्सिंग के लिए अगर आपके पास वो ट्यूब ही ना हो, आपके पास वो टूल्स ही ना हो, तो टायर में केवल ऐसे हवा फूकने से थोड़ी वो बढ़ जाएगा, फूकना भी तो पड़ेगा उसको, ठीक से टायर को ट्यूब से भरना भी तो पड़ेगा। तो ये ट्यूब पे काम ही नहीं कर रहे, ये ट्यूब पे नहीं यूट्यूब पे काम कर रहे हैं सिर्फ। इनके यूट्यूबर्स घूम रहे हैं इनका काम करवाने के लिए, इनका काम करवा के आते हैं यूट्यूब पे।
अभी अपोजिशन की एक और नई पार्टी रिसेंटली ऑलमोस्ट उनको भी डिकेड होने को है या I guess हो चुका है। उनके लीडर्स, आम आदमी पार्टी बेसिकली, उनके लीडर्स या तो जेल से आ रहे हैं या जेल में जा रहे हैं।
ये एक हेल्दी ट्रेडिशन है इनके यहाँ पे इंडिया अलायंस में। हमारे यहाँ क्या कर रहा है, Lord London return, Oxford return, Harvard return, यहाँ पे जेल रिटर्न, लालू जी भी जेल रिटर्न, जेएमएम भी जेल रिटर्न, और आम आदमी पार्टी भी अब उस एलिट ग्रुप में जेल रिटर्न की कैटेगरी में आ चुकी है, संजय सिंह और केजरीवाल। पर, पर यह है कि उनको जेल पे रिटर्न भी करना है, केवल जेल रिटर्न नहीं है, अभी एक तारीख को, दो तारीख को फिर से जेल रिटर्न होना भी है।
वापस जाना।
सवाल ये है कि आम आदमी पार्टी ने दस वर्षों में बहुत ही छोटे समय में जो अपना स्वरूप बदला है, ऐसा स्वरूप किसी ने इतने कम समय में नहीं बदला है। रामलीला मैदान में अन्ना हजारे के साथ बैठकर ये बोलते थे, लालू जेल में हो, सोनिया जेल में हो, अखिलेश जेल में हो, राहुल जेल में हो। आज लालू के साथ बैठ के बोलते मुझे जेल में क्यों डाला है। अन्ना से लालू तक, स्वराज से शराब तक, झाड़ू से दारू तक, और अभी जो अभी का कांड हुआ है स्वाति मालीवाल का, निर्भया आंदोलन से निकलने वाली पार्टी, महिला उत्पीड़न के खिलाफ काम करने वाली पार्टी, महिला उत्पीड़क के साथ, मतलब विभव कुमार के साथ। तो ये जो पॉलिटिकल कन्वर्जन हुआ है, बच्चे की सौगंध खाता हूँ कांग्रेस से हाथ नहीं मिलाऊंगा, कांग्रेस से लिपट गए, बड़ा घर मकान नहीं लूंगा, बड़ा घर नहीं शीश महल बना दिया, वीआईपी लग्जरी नहीं लूंगा, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ले ली। तो ये जो चरित्र चेंज हुआ है इनका, ये दिखाता है कि किस प्रकार से बड़े बड़े दावे करने वाले लोग असलियत में वो क्या निकले।
तो अभी धीरे धीरे आम आदमी पार्टी का देश में कई राज्यों में थोड़ा थोड़ा फुटप्रिंट बढ़ रहा है, तो उसको लेके आपको क्या लगता है कि पाँच दस सालों में?
नहीं नहीं, इनका देश में फुटप्रिंट नहीं बढ़ रहा है इनका। देखिए, अभी इन्होंने 204 सीटें लड़ी असेंबली में, जो पीछे अभी स्टेट असेंबली इलेक्शन हुए लोकसभा से पहले, 204 सीट में से 203 में सीट डिपॉजिट जब्त, 2014 में नोटा से कम, 2019 में नोटा से कम वोट मिले।
जी।
महाराष्ट्र, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ऐसे कई स्टेटों में नोटा से कम या डिपॉजिट जब्त हो गई इनकी।
दिल्ली में Congress को हराकर दिल्ली जीते, आज उसी Congress के साथ आ गए। मतलब इतना उनको घबराहट महसूस हो रही है आज कि उसी Congress जिसको जीरो कर दिया उसके साथ आ गए। मतलब दिल्ली मॉडल पे कोई भरोसा नहीं है। और पंजाब में भी Congress को हराया, वहाँ पे उसको हाफ कर दिया, वहाँ पे अभी तक साथ नहीं आया। तो जहाँ इनको इनका फुटप्रिंट बड़ा है, ये फुटप्रिंट इनका बड़ा है Congress के पद चिन्हों पर चल के। फुटप्रिंट क्यों बड़ा है? क्योंकि ये Congress को रिप्लेस करते जा रहे हैं। Congress नामक वायरस जैसे घटता जा रहा है तो उसका सबस्टेन सामने आ रहा है। ये सबस्टेन ऑफ Congress है। तो ये आम आदमी पार्टी की ग्रोथ जो है वो ग्रोथ नहीं है, it is replacement. Congress गई, आप आई, ऐसा वो बनाना चाहिए। हाथ के पीछे झाड़ू झाड़ू हाथ, ऐसे हो रहा है वो।
आम आदमी पार्टी के एक यंग लीडर राघव चड्ढा जी हैं, उनको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
अच्छा,
Because
नहीं, मैं तो राजनीति के नज़रिए से देखता हूँ, आप परिणीति अलग नज़रिए से देखती होंगी, मैं तो नहीं देखता हूँ।
क्या एज एज ए लीडर
मैं मैं उनको राजनीति के नज़रिए से देखता हूँ, बाकी लोग जो अलग नज़रिए से देखते हैं वो उनकी नज़रिया है।
जी जी
मैं देखता हूँ कि कई दिनों तक विदेश रहे, आँखों में समस्या थी।
हम्म,
अब आँखों का इलाज तो दिल्ली में भी हो सकता है, बड़ा लंबा इलाज चला, बड़ा लंबा रिकवरी भी चला। केजरीवाल जी जब जेल से बाहर आए कुछ दिनों के लिए, स्वाति मालीवाल की पिटाई कर दिए, हो गई, उसके बाद वो प्रकट हुए। तो मुझे भी लगता है कि दिल्ली की और देश की जनता भली भांति समझती है कि कौन सा इलाज है, और कम से कम दिल्ली का मॉडल हेल्थ का अच्छा नहीं है, ये उन्होंने साबित कर दिया।
बहुत अच्छा पॉइंट दे गए मतलब वो आप सभी को।
नहीं, पॉइंट का सवाल नहीं है, इनके यहाँ पर कोई पॉइंट बचा नहीं है, तो ये अभी कुतर्कों पर उतर आए हैं, तो ये कुतर्क करते रहते हैं। पर अब उनको बताना चाहिए, सीए है पेशे से कि राघव चड्ढा जी ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं, कभी उनकी maths, multiplication, addition, subtraction, budget, इनके डॉक्यूमेंट्स में जो का वो जो आंकड़े वो मैच ही नहीं कर पाते। तो मुझे लगता है कि राघव चड्ढा जो है, अब चलिए उनकी आंखें तो ठीक हो गई, उनकी दृष्टि ठीक कब होंगी वो मुझे नहीं पता। Vision issue is there.
BJP का देश को लेके जो विज़न 2047 है उसमें बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आज भी जब हम इलेक्शन लड़ रहे हैं तो हर बार ये कहा जाता है कि बीजेपी हिंदू मुस्लिम को लेके ही इलेक्शन लड़ती है, मेन बीजेपी ही इन टॉपिक्स को आगे लेके
हमारे मैनिफेस्टो में हमने क्या कहा, पाइप्ड गैस कनेक्शन सबको देंगे, नल से जल सबको दिया, सबको देंगे, घर सबको दिया और भी सबको देंगे।
I am sorry to interrupt you here, आपकी इसी बात से मेरे को याद आया कि अभी कुछ ही दिन पहले उन्होंने आनंद रघुनाथन जी ने एक बात कही कि बीजेपी अपना खुद का मैनिफेस्टो नहीं, कांग्रेस का मैनिफेस्टो पूरा कर रही है, जितने भी कांग्रेस के वादे थे।
नहीं, मैं उस पर भी आऊँगा, हालांकि मैं इस पॉइंट को कंप्लीट करना चाहता हूँ।
जी।
तो हमने जो भी वादे किए, हमने कहा global manufacturing hub for all बनाएंगे, हम यूसीसी की पैरवी करते हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये हम लोग का मैनिफेस्टो है। Housing for all, tap water connection for all, pipe gas connection for all, manufacturing hub for all, UCC for all. Congress का मैनिफेस्टो बोलता है कि हम किसी का पर्सनल लॉ लागू करेंगे। कांग्रेस का मैनिफेस्टो बोलता है कि हम किसी समुदायों को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे किसी और समुदाय के ऊपर। कांग्रेस का manifestation, not just manifesto, Manmohan Singh ने बोला था संसाधनों पर पहला अधिकार मुसलमानों का होना चाहिए, दो बार बोला था। कांग्रेस ने किया है कर्नाटका में, जहां पर S C S T O B C का आरक्षण था, वो छीन कर मुस्लिमों को देना धार्मिक आधार पर, जो कि मना है, संविधान में रिलीजियस रिजर्वेशन मना है।
नहीं
जब हम कहते हैं कि गरीबों के लिए करो, केवल मुसलमानों के लिए मत करो, ये नहीं कहते मुसलमानों के लिए मत करो, हम कहते गरीबों के लिए करो, उसमें चाहे मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, पारसी हो, ईसाई हो।
जो
वो कहते हैं हम गरीबों के लिए नहीं, हम एक वर्ग, एक क्लास, एक सेक्शन के लिए करेंगे। सांप्रदायिक मैं हुआ, सांप्रदायिक वो हुआ, हिंदू मुस्लिम मैं कर रहा हूँ, हिंदू मुस्लिम वो कर रहा है। चलिए हिंदू मुस्लिम मैं कर रहा हूँ तो मैं तो कह रहा हूँ यूनिफॉर्म सिविल कोड हो, संविधान में। आप कह रहे हैं कि तीन तलाक वापस आए, आप कह रहे हैं कि शरिया कानून लागू हो, तो कौन कर रहा है हिंदू मुसलमान? तो मुझे लगता है कि हम अगर उनके हिंदू मुसलमान वाली नीति को उजागर करते हैं, उनके वोट जिहाद की नीति को उजागर करते हैं, तो ये हम पे चिपकाया जाता है कि हमने हिंदू मुसलमान किया। असलियत में हिंदू मुसलमान वो करे। इसीलिए इनको एक ही सवाल मोदी जी ने पूछा, संविधान में क्या धार्मिक आरक्षण है? नहीं। आप लिख के दे दो कि हम धर्म के आधार पर मुस्लिमों को आरक्षण नहीं देंगे और ओबीसी एससी एसटी कोटे से काट के नहीं देंगे। ये लिख के देने में क्या समस्या है? ये कैसा हिंदू मुसलमान है? हमने क्या जब घर दिए साढ़े तीन करोड़, तो क्या हमने ये देखा कि शिल्पा को मिले, सुल्ताना को ना मिले? जब बारह करोड़ टॉयलेट बटे, जब ग्यारह करोड़ नल से जल हुए, जब अस्सी करोड़ लोगों को राशन मिला, तो अमित और अल्ताफ दोनों को मिला ना? एक शिकायत दिखा दीजिए जहां पर अल्ताफ ने या मोहम्मद ने बोला कि मुझे मेरे धर्म की वजह से ना मिला। एक शिकायत दस साल
फिर एक ऐसा नरेशन क्यों बना हुआ है कि बीजेपी गवर्नमेंट मुस्लिम्स के लिए अच्छी नहीं है? एक जो ये नरेशन बना हुआ है।
में। आपने सही बोला, नरेशन। नरेशन के बारे में मैंने अभी कुछ देर पहले ही आपको एक्सप्लेन किया। फैक्ट्स कुछ और, नरेशन कुछ और। नरेशन करते हैं लोग। अब मैं आपको एक और इसका उदाहरण देता हूँ। कांग्रेस के ज़माने में हाशिमपुरा, भागलपुर, मेरठ, मलियाना, नेली, दिल्ली, जलगांव, अहमदाबाद, मुजफ्फरनगर, ये नौ से दस बड़े मुस्लिम विरोधी, सिख विरोधी दंगे हुए जिसमें कि हजारों मुसलमान, हजारों सिख, इनका नरसंहार हुआ, सब कांग्रेस के कालखंड में। क्या ऐसा बड़ा दंगा पिछले दस वर्षों में मोदी जी के राज में हुआ है क्या? तो सुरक्षा की दृष्टि से कौन बेहतर है मुसलमानों के लिए? जो दंगा करवाने देता है, दंगा करवाता है, दंगे को जस्टिफाई करता है, बड़ा पेड़ गिर गया धरती है, या जो दंगे नहीं होने देता है? फिर भी हम मुस्लिम विरोधी, वहाँ पे मुस्लिम मारे गए पर वो मुस्लिम के दोस्त। दूसरा, जब इकोनॉमिक एस्पेक्ट की बात आती है, यूपीए सरकार जब गई तो बजट ऑफ माइनॉरिटी मिनिस्ट्री तीन हज़ार करोड़, हमने उसको पाँच हज़ार करोड़ किया। Budget of Aligarh Muslim University 600 crore, उसको हमने बढ़ा के 1200 करोड़ किया। Scholarships given under UPA 2.94 crore, हमने 3.14 करोड़ किया। बैंक अकाउंट्स, जनधन, उज्ज्वला, मुद्रा, घर के नल से जल, घर बनाने की योजना, सभी स्कीम्स में जितना इनकी आबादी है मुसलमानों की या माइनॉरिटीज़ की, उतना उनको हिस्सेदारी मिली, उससे ज़्यादा भी मिली क्योंकि गरीब भी है। हम सांप्रदायिक। और इससे उलट मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि आप तो मुसलमानों के दोस्त हैं, आप कहते हैं मुसलमान हम लोग आपके बहुत अच्छे मित्र हैं, तो महाराष्ट्र में 48 सीटों पे एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया इन्होंने। इनका पैमाना है, हमारा पैमाना ये नहीं, हम नहीं देखते कि मुसलमान इतने तो मुसलमान को इतनी टिकट दो। ये सोच बहुत सांप्रदायिक सोच है, जिन्ना वाली सोच है। पर आपने बोला जितनी आबादी उतना हक, तो मुसलमान महाराष्ट्र में टेन परसेंट है, फोर्टी एट सीट्स मतलब पाँच सीट आपको देनी चाहिए, आपने क्यों नहीं दी? महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात, झारखंड, छत्तीसगढ़, दिल्ली, कहीं पर भी मुसलमान को टिकट नहीं कांग्रेस की तरफ से। जितनी आबादी उतना हक rahul gandhi बोले ना, उन्हीं के नेता आप बोम मार रहे, बोल रहे कि नहीं हमको टिकट नहीं दिया, वोट लेते टिकट नहीं देते।
उतना
तो रिप्रेजेंटेशन में भी जीरो, सिक्योरिटी में भी जीरो, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट में भी जीरो। सिर्फ भड़काना है भावनात्मक मुद्दों पर, इसमें हंड्रेड परसेंट है ये लोग, बाकी और कुछ नहीं। इसलिए मुसलमानों ने भी मन बना लिया है कि ये इनके चंगुल से अब बाहर आने वाले हैं। और मुसलमानों में क्या मुसलमान औरतें नहीं हैं? वो भी तो फिफ्टी परसेंट है। तीन तलाक का वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट का, उसका विरोध कर दिया। शाह बानो का वर्डिक्ट आया तो उसको पलटा दिया। तो आप मुसलमानों के साथ भी नहीं, आप मुस्लिम कट्टरपंथियों के साथ, मुस्लिम हार्डलाइनर्स के साथ। तो ये इनके बीच में अंतर है, ये मुस्लिम मुस्लिम करते हैं, हार्डलाइनर्स के साथ है। हम लोग सबका साथ सबका विकास करते हैं।
आपको बीजेपी में क्या अच्छा नहीं लगता?
बीजेपी में ये अच्छा नहीं लगता कि वो ठीक से डिक्टेटर नहीं बन पा रहे हैं, ना वो वेंडेटा politics ठीक से कर पा रहे हैं, ना वो बदले की भावना से काम करते हैं किसी के प्रति। ये मुझे अच्छा नहीं लगता, पर क्योंकि हम लोकतंत्र में रहते हैं तो मैं समझ सकता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी क्योंकि एक लोकतांत्रिक पार्टी है तो उसका दायित्व है कि वो ऐसे बिहेव ना करे।
अच्छा, अभी रिसेंटली एक अगेन फिर से वही नरेशन वाली बात आ जाती है कि हिंदू राष्ट्र 50 प्लस डिक्लेयर्ड इस्लामिक राष्ट्र हैं दुनिया में, बट एक भी डिक्लेयर्ड हिंदू राष्ट्र नहीं है। तो क्या ये बीजेपी का सच में विज़न है कि हमें हिंदू राष्ट्र डिक्लेयर करना है, या एक राय है आम जो लोगों की बनी हुई है?
पहले तो भारत एक हिंदू राष्ट्र ऑलरेडी है, हिंदू राष्ट्र के डिक्लेरेशन की आवश्यकता नहीं। भारत का एक नाम हिंदुस्तान है, हिंदुओं का स्थान मतलब हिंदुओं का राष्ट्र। मैंने आपको पहले भी समझाया कि हिंदू का मतलब जीवन शैली है, यहाँ पे रहने वाले लोगों की जीवन शैली हिंदू हिंदुत्व है, तो ये राष्ट्र हिंदुओं का है। तो ये हिंदू राष्ट्र तो है, हिंदू राज नहीं है, क्योंकि हम संविधान के माध्यम से चलते हैं। इस्लामिक राज 50 देशों में है क्योंकि वहाँ संविधान नहीं है, वहाँ पर संविधान के साथ नहीं चल सकते, वहाँ पर थियोलॉजी चलती है, वहाँ पर जो स्टेट है वो रिलीजन के आधार पर चलता है। हमारा स्टेट हर मायने में ट्रूली पंथ निरपेक्ष है। इसका मतलब कि हम लोग सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, पर स्टेट का कोई ऐसा धर्म नहीं है। स्टेट का धर्म है मानवता का कल्याण, भारतीयों का कल्याण, और इसीलिए हम हिंदू राज नहीं है पर हिंदू राष्ट्र हम ऑलरेडी है, तो इसको डिक्लेयर करने की कोई सवाल या ज़रूरत ही नहीं है। हम है ही। कोई अगर और कुछ कहे तो वो बेवकूफ़ है या वो उसको पता नहीं है वो कहाँ रह रहा है। अब मतलब अमेरिका में तो अमेरिकन्स हैं, अमेरिकन राष्ट्र है ना वो, तो जैसे हम हिंदू है, हिंदुस्तान में रहते हैं, हम हिंदू राष्ट्र है।
अभी बीजेपी में और ओवरऑल कहा भी जाए तो सिर्फ मोदी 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 यही हो रहा है। क्या हम एक ही फेस को लेके आगे बढ़ने वाले हैं या और भी नए चेहरे आगे देखने को मिलेंगे?
देखिए, हमारे पास केवल मोदी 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 प्रधानमंत्री एक ही बन सकता है, तो प्रधानमंत्री पद पे क्या नहीं मोदी नहीं, ममता भी ममता नहीं, राहुल भी राहुल नहीं, अखिलेश भी अखिलेश नहीं, अरविंद भी अरविंद नहीं, लालू भी, ऐसे नहीं चलेगा ना। प्रधानमंत्री पद में एक ही व्यक्ति जो है वो पद पे बैठ के जिम्मेदारी उठाते हुए देश को आगे नेतृत्व दे सकता है। इसीलिए हम क्लियर है कि नेतृत्व हमारा जो कर रहे हैं वो प्रधानमंत्री मोदी आज की तारीख में कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी का second, third, fourth, fifth, six line नेतृत्व तैयार नहीं हो रहा। भारतीय जनता पार्टी क्योंकि एक democratic and merit based system है और इसमें इस प्रकार से लोग जुड़ते हैं जो विचारधारा के रूप में आते हैं, तो हर लेवल पे हमारे लीडर्स जो है लगातार डेवलप होते हैं। अभी आपने देखा होगा जो मुख्यमंत्री बने तीन चुनाव में, तो उसमें भजन लाल जी, उसमें मोहन यादव जी मध्य प्रदेश में, उसमें विष्णुदेव साय जी, ये सामान्य कार्यकर्ता मुख्यमंत्री बने।
जी। हाँ जी।
योगी आदित्यनाथ जी एक सांसद थे, वो मुख्यमंत्री बने, जो है जिस प्रकार से प्रखर नेतृत्व दे रहे हैं। हिमंता बिस्वा शर्मा जी बने, अमित शाह जी गृह मंत्री के रूप में, देवेंद्र फडणवीस जी। तो आप अगर ये कहते हैं कि मोदी जी के अलावा कोई पार्टी में नेता नहीं है हमारे, तो ये तो गलत होगा। मोदी जी हमारे देश के प्रधानमंत्री पद के सबसे विश्वसनीय चेहरे देश में और दुनिया के सबसे विश्वसनीय नेताओं में से एक है, तो वो एक अलग चीज़ है और वो रहेगी, हमको गर्व है। आप अपना नेता क्यों नहीं दिखाते? खड़गे जी इनके पार्टी के अध्यक्ष है, खड़गे जी की कोई बड़ी फोटो देखी है? राहुल जी की बड़ी फोटो होती है, खड़गे जी तो कहाँ साइड में, कहाँ है? Rahul gandhi जी के साथ अधीर रंजन चौधरी लीडर है लोकसभा में, उनकी फोटो कभी गलती से आपने कांग्रेस के पोस्टर में देखी है? कहाँ है? अखिलेश जी में उनके परिवार के अलावा कोई लीडर है? स्टालिन की डीएमके के अलावा क्या उदयनिधि स्टालिन के अलावा कोई लीडर है? आरजेडी में जेल गए लालू जी तो राबड़ी, राबड़ी के बाद तेजस्वी। अब तो अरविंद केजरीवाल भी जब जेल गए तो उन्होंने मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ा, बासठ एमएलए थे तो किसी को नहीं बनाया, और सुनीता जी को रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाना और उनका नाम नंबर टू पे था स्टार प्रचारकों में।
अच्छा, अभी अरविंद केजरीवाल जी का आपने नाम लिया, उन्होंने रिसेंटली ये बोला कि योगी जी अगर जीत जाएंगे तो ये गवर्नमेंट योगी जी को पीछे कर देगी, उनको सीएम दोबारा नहीं बनने देगी।
नहीं नहीं, योगी जी तो जीते हुए, योगी जी कहाँ जीतने वाले, यो भी मोदी जी का चुनाव है, मोदी जी जीत जाएंगे।
नेक्स्ट टर्म अगर जब
हाँ देखिए, ऐसा है कि उनको अपनी पार्टी की चिंता करनी चाहिए, उनको अपनी पार्टी की तो कोई जानकारी है नहीं। अब बोल रहे हैं कि स्वाति मालीवाल जो बीस साल से थी वो किसी और की एजेंट है, अपनी पार्टी की कोई चिंता नहीं। और जो निपटाने का कल्चर है ना, ये जो देखो ऐसे ना, झांकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत दिखे तीन जैसी। प्रशांत भूषण को किसने निपटाया, शांति भूषण को किसने निपटाया, योगेंद्र यादव को किसने निपटाया, आशुतोष को किस, किसने निपटाया, कुमार विश्वास को किसने निपटाया, स्वाति मालीवाल को किसने निपटाया। तो जो निपटाने के लिए रहते हैं तैयार, उनको लगता है हर कोई ऐसे ही करता है।
सेम अभी दूसरी पार्टी ये भी कह रही है कि नितिन गडकरी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सब कुछ, सब उनके फ़ैन भी हैं, तो ये उनको साइडलाइन करना चाहते हैं बट कर नहीं पा रहे।
नितिन गडकरी जी अगर प्रधानमंत्री ना चाहे तो काम कर सकेंगे क्या? तो मतलब नितिन गडकरी जी अच्छा काम कर रहे हैं, मतलब मोदी जी भी तो अच्छा काम करवा रहे हैं, तो उन्होंने स्वीकार लिया तो अच्छी बात है। उन्होंने अभी योगी जी का भी स्वीकारा है कि योगी जी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जब दूसरे लोग अपनी पार्टी का छोड़ के दूसरों के पार्टी के नेताओं की तारीफ करने लग जाए, इसका मतलब कि उनके पास कुछ बचा नहीं। पर ये वही लोग हैं जो कहते थे आईबी रिपोर्ट आई है, गुजरात चुनाव जीत रहे हैं, मुझे ये फलाने ने ये बताया, ढिमकाने ने ये बताया, उनकी बातों की कितनी विश्वसनीयता है, ये मुझे लगता है कि उसको भी देखना चाहिए।
तो यूसीसी को ये लोग क्यों अपोज कर रहे हैं? क्योंकि इन्हीं के बहुत सारे लोग बाहर जाते हैं, वो सेटल होते हैं जहाँ यूसीसी ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड है।
यूसीसी तो देश में भी है, यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड ही है ना।
क्रिमिनल कोड तो यूनिफॉर्म है या अलग अलग है चंदन और शहजाद के लिए?
जी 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 जी।
क्रिमिनल में क्यों चाहिए? एक इसलिए चाहिए क्योंकि अगर मैं अपना यहाँ पे पर्सनल लॉ मांगने लगूँ तो हाथ काट दिए जाएंगे, पैर काट दिए जाएंगे, लटका दिया जाएगा, ये नहीं चाहिए। सिविल लॉ में जहाँ मौज मस्ती है, चार शादी करनी है, फलाना करना है, ऐसे तीन तलाक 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 बोल के तलाक देना है, तो वहाँ पे आपको सिविल लॉ जो है यूनिफॉर्म नहीं चाहिए, बाकी जगह सब यूनिफॉर्म चाहिए। तो ये हिपोक्रेसी की। और यूनिफॉर्म सिविल कोड को बीजेपी नहीं लाई, ये संविधान में संविधान के निर्माताओं ने डाला, सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने इसकी वकालत की, गोवा में लागू Congress ने किया। अब इसके विरोध में क्योंकि कट्टरपंथियों का वोट चाहिए, उनको महिलाओं का सशक्तिकरण नहीं चाहिए।
पंजाब में बीजेपी और मोदी जी को लेके इतना एक हेट्रेड सी क्यों एकदम बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है?
कोई हेट्रेड नहीं।
अगर हम सोशल मीडिया में भी देखते हैं बहुत ज़्यादा।
आप सोशल मीडिया पे तो कोई भी चीज़ एम्पलीफिकेशन करके जैसे आपको नरेशन बनाना है बना, फैक्ट्स कुछ और है। दो सिटिंग लोकसभा के सांसद आम आदमी पार्टी के सुशील कुमार पिंटू पिंकू जी, रिंकू जी और रवनीत बिट्टू Congress जी, Congress से, दोनों ने बीजेपी ज्वाइन की।
बिट्टू जी लुधियाना से।
अगर इतनी नफरत होती तो जनभावना के खिलाफ जाके वो ज्वाइन कर रहे बीजेपी। बीजेपी ने काम किया है पंजाब के लिए, सिख गुरुओं को सबसे ज़्यादा सम्मान देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया, उनके प्रकाश पर्व मना के, लंगर को जीएसटी फ्री करवाना, हरमिंदर साहब को एफसीआरए की क्लियरेंस देना, जिस प्रकार से करतारपुर साहब कॉरिडोर का काम हो, क्यों नहीं हुआ इतने वर्षों में? क्यों दूरबीन से देखना पड़ता था? क्यों करतारपुर हमने जाने दिया? क्यों करतारपुर हमने लिया नहीं जब इकहत्तर में अपॉर्चुनिटी था? क्या किया उसका? सिखों का नरसंहार कब हुआ? किसने न्याय दिलाने के लिए एसआईटी बनाई और कह, कब सज्जन कुमार का पहला कन्विक्शन हुआ? तो ये सारे तथ्य हैं, तथ्यों से अलग हटकर नरेशन कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। और सेना में सबसे ज़्यादा योगदान पंजाब का होता है, और सेना का अपमान कौन करता है सबसे ज़्यादा? Congress. सड़क का गुंडा, सर्जिकल स्ट्राइकर्स, खून की दलाली। तो क्या आपको लगता है कि इस प्रकार की पार्टियों को पंजाब के लोग, इतने राष्ट्रवादी लोग कभी इनको स्वीकारेंगे? उनका तो नेचुरल अलाइनमेंट अलाइनमेंट है हमारे साथ।
आपसे बात करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है, ऑल्दो हमारे पास टाइम की बहुत शॉर्टेज है।
धन्यवाद।
At the same time not to disrespect you और एनीवन, मुझे uh, uh, सुधांशु त्रिवेदी जी और आप दोनों जब भी वहाँ होते हो, मतलब ऐसा लगता है कि वाह, मतलब
हम्म। आप मेरे गुरु के साथ मेरा नाम एक वाक्य में ले रहे हैं, ये मेरे लिए पाप है, पर मेरे लिए मतलब एक तरह से बहुत बड़ा आप मुझे ये दे रहे हैं, पर मेरे लिए तो एक प्रकार से कि मैं उनके पैरों तले की धूल भी नहीं हूँ।
It feels like कि वो नंबर वन पर हैं और आप नंबर टू पर हैं।
फार डिस्टेंस पे मुझे लगता है हमारी नंबरिंग बंद हो जाती है, वो नंबर वन पे है और उसके बाद कोई नंबर ही नहीं है।
और <laughs> जी। जी जी जी।
जी।
तो मतलब मेरे को भी ऐसा फील होता है कि कभी मतलब जैसे जिस तरीके से जवाब आते हैं आपकी तरफ से भी उनकी तरफ से, तो एक अंदर से फीलिंग आती है कि यार क्या जवाब दिया है, कहाँ से किस चीज़ को, मतलब वो भी टू द पॉइंट, नॉट इधर उधर। तो मैं चाहूँगा कभी उनसे भी मौका मिले मेरे को podcast करने का। और जी।
मैं ज़रूर उनसे कहूँगा कि मेरा बहुत अच्छा अनुभव रहा और देखिए माँ सरस्वती की कृपा बनी रहती है उन पे, और अगर थोड़ी सी कृपा मुझ पे भी बरसाती है माँ सरस्वती, वैसे माँ सरस्वती हो या माँ लक्ष्मी हो, दोनों के वाहन कमल है, तो कमल का अगर साथ रहा तो सरस्वती और लक्ष्मी जी दोनों का आशीर्वाद रहेगा।
जी। ज़रूर। एंड लास्ट में I I am still मैं वेट करूँगा उस दिन का जब वो दिन आएगा।
हम्म।
एंड आई होप कि आपकी तरफ से ही कहीं से कुछ कनेक्शन मिल जाए। और अगेन शहजाद भाई,
जी।
it's a personal again, but एक छोटे भाई से एक बड़े भाई को रिक्वेस्ट है कि बड़े भाई को ज़रूर याद की कीजिएगा, क्योंकि
जी। बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। और ज़रूर मैं याद करूँगा और आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने मुझे इतने लंबे समय तक टॉलरेट किया, मेरी बातों को सुना। और अगर आपको ठीक लगी तो मैं सबसे अपील भी करूँगा कि आने वाले दिनों में जब आपके यहाँ पे मतदान हो रहा है तो आप एक ज़िम्मेदार नागरिक की हैसियत से ज़रूर उस व्यक्ति को वोट दें जो आपके लिए काम करता है, आपके साथ बीच में रहता है और जो उड़न छू नहीं हो जाएगा। देखिए ये वोट जो है राम लल्ला के लिए देना है। आप बोलेंगे राम लल्ला तो सांप्रदायिक वोटिंग आप करवा रहे हो। राम लल्ला का मतलब है आर फॉर राष्ट्रीय सुरक्षा, ए फॉर अर्थव्यवस्था, एम फॉर महिला सशक्तिकरण, एल फॉर लाभार्थी, L for leadership, A for Atmanirbhar Bharat. तो राम लल्ला को जय श्री राम बोलते हुए आप ज़रूर वोट दीजिएगा, पहले मतदान फिर जलपान।
जय श्री राम, थैंक यू.
जय श्री राम, धन्यवाद।
तो कैसा लगा आपको आज का हमारा एपिसोड? आई होप आपको आज नेशनल लेवल politics के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला हो। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कौन से गेस्ट हमारे podcast में देखना चाहेंगे। हम कोशिश करेंगे उनको अपने podcast में लेके आने की। एंड लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.